हलो काईज, वेलकम रूट रेकिया असरे यूटिव चैनल और फाइनली रेडमी अपनी नोट 13 सीरीज को जो कुछी टाइम में जो लॉंच करने वाली है रेडमी नोट 13 भी रहेगा, 13 प्रो भी रहेगा, 13 प्रो प्लस भी रहेगा सो फ्रेंज, वीडियो स्टराओट कर लेते हैं, बिना टाइमस करें, फटा फट से आपको अपकमिंग रेडमी नोट 13 प्रो प्लस स्मार्टफोन के जितने भी स्पेसिफिकेशन कन्फॉर्म होए, वो आप लोग के साथ में शायर करता हूँ बिल्ड डिजाइन फर्स लुक भी यहाँ पर भार आ चुक है, जैसे कि आप यहाँ पर बैक पनल देख सकते हो, बैक में ट्रूपल एर कैमरे का सटप है, फ्लैश है, दिखने में फोन काफी जबरदस थे, दो शौमी के फ्लाक्शिफ फोन आते, कुछ उस तरीके का आपको विरियंट्स दिखने को मिलेंगे, पॉफॉर्मंस के अगर हम बात करें तो कमपनी ने ओफीशली कनफर्म कर दिया है, कि यह पर आपको मीडिया टेक का टैमेंसिटी 7200 अल्ट्रा वाले एक नया चिपसेट दिखने को मिलेगा, जो के 4NM टेकलोजिव बेस्ट है, बिसिकली डैमेंसिटी 7200 वाला चिपसेट रहेगा, स्लाइटली आप बोसक्तों यहाँ पर टूइक वर्जन यहाँ पर होने वाले है, तो पफॉर्मंस यह स्माटफोन पर आपको काफी तगड़े लेवल की देखने को मिलने वाली है, कैमरास के अगर हम बात करें तो कैमरे का जो प् यहाँ तो 16 Megapixel रहेगा, यह 32 Megapixel का जो है, यह बार सेलफी कैमरा देखने को मिल सकता है, एंडोइड वर्जन इन युवाई के अगर हम बात करें, तो एंडोइड थर्टी नाउट इद बॉक्स मिल जाएगा, मी यहाँ पर आपको सारे देखने को मिल जाएगे, सब्राइस आपको 5000 इमेज की बैटरी मिलेगी, टैप-C पोर्ट के साथ में, टिवाइस सपोर्ट करेगा 120W की फास चारजिंग को, आपको फास चुझर भी देखने को मिल जाएगे, इंडिया में कब देखने को मिल सकता है, चाइना में कब देखने को मिल सकता है, तो सबसे पहले तो आपको चाइना मार्केट के लिए लाउंच करी जाएगी, सब्टेंबर की लास्ट रुक में बता जा रहे है, चाइनीज मार्केट में लाउंच हो जाएगा, इंडिया लाउंच के अगर हम बात करें तो अफीचली तो कुछ भी कनफर्म नहीं है, लेकिन लीक्स के अगर मा नोट 13 प्रो प्ला स्मार्टफोन के जितने भी फॉस्ट लोग स्पेसिफिकेशन वगरा लीक होका है, कुछ कनफर्म हो चुके, आपको यहाँ पर यह कैसे लगे, इन आपके साब से जबी भी यह स्मार्टफोन डौच होता है, इसकी प्राइस पॉंट क्या हो नीची है, आपके से खुटस तना होगी, एन किसे अगर आप पडियो पसंद आए, लाइक करें, शेर करें चैनल को सब्सक्राइब कर देना, आप मिलता आप सगली किसी वीडियो में, चुट तक के लिए, एंक्यू